नमस्कार, मैं पूजा वशिष्ठ आप सभी का स्वागत करती हूँ। 31 जनवरी को साल का पहला पूर्ण चंद्र ग्रहण पड़ने वाला है। साल का ये पहला चंद्र ग्रहण काफी असर डालने वाला है। इसे कोई Super Moon कह रहा है तो कोई Super Blue Moon तो कोई Bloody Moon कह रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये ग्रहण अलग-अलग स्थानों में तीन रंगों में दिखाई देगा। अगर हम भारत की बात करें तो 31 जनवरी को ये ग्रहण भारत में भी दिखेगा और इसका असर भी पड़ेगा। भारत में ये चंद्र ग्रहण बुधवार को शाम छह बजकर बाईस मिनट से शुरू होकर रात आठ बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस ग्रहण की सबसे खास बात यह है कि इसका असर 108 दिनों तक रहेगा। ज्योतिष इस ग्रहण को अशुभ मान रहे हैं। ऐसे में कुछ उपायों को करके आप इस ग्रहण के नकारात्मक उपाय से बच सकते हैं। साल का ये पहला चंद्र ग्रहण अशुभ माना जा रहा है। ज्योतिष के मुताबिक इस चंद्र ग्रहण का असर हर राशि पर अलग-अलग होगा। इसका सबसे ज्यादा असर गर्भवती स्त्रियों पर होने की संभावना है। ऐसे में कुछ जरूरी उपाय आपको ग्रहण के नकारात्मक असर से बचा सकते हैं। ज्योतिष शास्त्रियों के मुताबिक ग्रहण का सबसे ज्यादा असर गर्भवती स्त्री और उनके होने वाले बच्चे पर हो सकता है। ऐसे में गर्भवती महिलाओं को कुछ जरूरी सावधानियां बरतनी चाहिए ताकि वो किसी भी परेशानी से बच सके। ज्योतिष गर्भवती महिलाओं को इस ग्रहण के अशुभ प्रभाव से बचने के लिए कुछ उपाय बता रहे हैं, जिसका पालन करके आप मुश्किल से बच सकती हैं। इस दौरान गर्भवती महिलाओं को घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। ज्योतिष शास्त्रियों के मुताबिक ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को किसी भी नोक वाली चीज को हाथ नहीं लगाना चाहिए। उन्हें ग्रहण के दौरान ना तो चाकू का इस्तेमाल करना है और ना ही कुछ काटना है। इस दौरान गर्भवती महिलाओं को सुई धागे का इस्तेमाल भी नहीं करना चाहिए। उन्हें ग्रहण के काल तक ईश्वर का ध्यान करना चाहिए और अच्छी किताबें पढ़नी चाहिए। ग्रहण शुरू होने से पहले और खत्म होने के बाद गरीबों को दान करना चाहिए। ग्रहण काल में शिवलिंग के सामने मंत्र जाप करना आपके लिए हितकारी होगा। ग्रहण के बाद स्नान करके भगवान की पूजा आराधना करनी चाहिए। ग्रहण के दौरान अपने इष्ट देव का स्मरण करने से आपको सभी कष्ट दूर होंगे और ग्रहण आपके लिए हितकारी होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल।